MonaLisa यह एक ऐसी पेंटिंग है जिसे आज तक वैज्ञानिक भी नहीं समझ पाए। तो आज की इस वीडियो में आप इसी के बारे में जानने वाले हैं। दोस्तों, MONNA LISA की यह पेंटिंग इस दुनिया की सबसे महँगी पेंटिंग है। इस पेंटिंग को लियोनार्डो दा विंची नाम के एक महान चित्रकार ने बनाया था। दा विंची का जन्म 15 अप्रैल चौदह में इटली के विंची नाम की जगह में हुआ था। दा विंची अपने एक हाथ से लिख सकते थे और दूसरे हाथ से ड्राइंग को पेंट कर सकते थे। उन्होंने इस पेंटिंग को 1503 से 1506 तक बनाया था। इस पेंटिंग में रही हुई स्त्री लिसा गैरार्दिनी, जो कि रेशम के व्यापारी फ्रांसिस्को डेल जियो गैलेंडो की पत्नी थी। इस पेंटिंग को इस तरह बनाया है कि अगर आप इस पेंटिंग को लेफ्ट से देखें और राइट से देखें तो आपको यह पेंटिंग अलग-अलग तरह की नजर आएगी। इस पेंटिंग को बनाने के लिए दा विंची ने सोफोमोटो मेथड का इस्तेमाल किया है। इस मेथड में उन्होंने किसी भी तरह की बॉर्डर या फिर आउटलाइन को रखा नहीं है। इस पेंटिंग को किसी कागज़ या फिर कपड़े पर नहीं, लेकिन लकड़ी के टुकड़े पर बनाया था। असल में इस पेंटिंग का नाम MONNA LISA नहीं है, ये सिर्फ एक स्पेलिंग मिस्टेक है, जिसका असली नाम है MONNA LISA, जिसका मतलब होता है माय लेडी। MONNA LISA की यह पेंटिंग एक फ्रेंच रूलर नेपोलियन बोनापार्ट को काफ़ी पसंद आ गई थी और इसी वजह से उसने इस पेंटिंग को अपने बेडरूम में टंगवा दिया था। दा विंची को अपनी यह पेंटिंग अपनी सभी पेंटिंग्स में ज़्यादा पसंद थी। वो जहाँ पर भी जाते तब इस पेंटिंग को अपने साथ ले जाते थे। दा विंची ने इस पेंटिंग को इक्यावन साल की उम्र में बनाना शुरू किया था। सत्रह सौ सत्तावन में MONNA LISA की यह पेंटिंग लूवर म्यूजियम के में पाई गई, लेकिन किसी को पता नहीं कि वह वहाँ पर कैसे आई। 21 अगस्त 1911 को यह पेंटिंग म्यूजियम में से चोरी हो गई और 10 साल के बाद वह वापस भी मिल गई। इस पेंटिंग के लिए लूवर म्यूजियम ने एक खास कमरा बनाया है, जिसका तापमान इस तरह से रखा गया है कि पेंटिंग को ज़रा सा भी नुकसान न पहुंचे, जिसके लिए म्यूजियम ने 50 करोड़ डॉलर खर्च किए हैं। इस पेंटिंग को फिलहाल सेफ्टी के लिए एक बुलेट प्रूफ कांच में रखा गया है। 14 दिसंबर उन्नीस सौ बासठ को MONNA LISA की यह पेंटिंग 100 मिलियन डॉलर यानी कि 680 करोड़ रुपए की थी और अभी इस पेंटिंग को सात सौ नब-, सात सौ नब्बे मिलियन डॉलर यानी कि 5380 करोड़ रुपए की है।
दा विंची ने अपनी लिखी किसी भी किताब में बताया नहीं कि ड्राइंग में हुई लिखी हुई स्त्री कौन सी है। कई वैज्ञानिकों के मुताबिक दा विंची ने इस पेंटिंग में अपने आप को एक स्त्री के तरह दिखाया है, लेकिन ये गलत है। 2004 में पास्कल कोटे नाम के एक वैज्ञानिक ने इस पेंटिंग को स्पेक्ट्रल लाइट टेक्नोलॉजी की हाई इंटेंसिटी लाइट और मल्टी लेंस कैमरा की मदद से कई सारी लेयर्स निकाल डाली। उसको पता चला कि इस पेंटिंग में तीन लेयर्स हैं और दा विंची ने जो पेंट यूज़ किया है उस पेंट की जाड़ाई है 40 माइक्रोमीटर्स, यानी कि एक आपके बाल से भी ज़्यादा पतली। MONNA LISA की पेंटिंग के इस हिस्से में एक शब्द लिखा है जो कि है ला रिस्पोस्ता टोएरा क्वी, जिसका मतलब होता है द आंसर is here. दोस्तों, पैरानॉर्मल क्यूरी क्यूरेबल के एक वेबसाइट के हिसाब से MONNA LISA की पेंटिंग में एलियन है। अगर आप इस पेंटिंग को राइट साइड से कट करके उसको मिरर से अटैच करें तो आपको यहाँ पर इस तरह का एक एलियन दिखाई देता है, जहाँ पर लिखा है the answer is here. Thanks for watching.